आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं यदि नेल का स्क्रैच, बच्चे आपस में झगड़ा करते हैं ना स्कूल वगैरह में, टीनेजर्स में स्पेशली, तो बहुत तगड़े कभी-कभी डीप मार देते हैं बड़े नाखून वगैरह, और दंत विष कभी-कभी बहुत बच्चे लड़ाई में काट लेते हैं एक दूसरे को दांतों से, तो उसमें आप देखते हैं कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, और बैक्टीरियल इन्फेक्शन इतना भयंकर होता है कि भयंकर पस बन जाता है और इन्फ्लेम्ड हो जाती है वो जगह। जनरली आजकल का नियम है कि टीटी इंजेक्शन देते हैं, पर देखिए इन्होंने इसको विष की कैटेगरी में लिया है। इसका मतलब है, विष का मतलब वो नहीं कि जो चीज़ें सिर्फ किसी पॉइजनस स्नेक या जानवर से बॉडी में एंटर करी हो। Anything which can cause infection is also considered in category of विष चैप्टर। अब नाखून या, या TEETH BITE बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन को पुल करती है। So anything which is toxic inside the body comes under category of विष। मतलब ये आप ध्यान रखें कि जब भी कोई पेशेंट आए और उसको इन्फेक्शंस हों तो आपको विष के चैप्टर पर आ जाना चाहिए और आपको विष को निकालने की कोशिश करनी चाहिए, न कि आप एंटीबायोटिक या टीटी वगैरह दें। अब देखिए यहां पर क्या कह रहे हैं आचार्य, ये हम लोगों ने योग रत्नाकर का विष अध्याय में दिया हुआ ये प्रयोग है और ये योग बहुत इफेक्टिव है एंड इट वर्क्स रियली। देखिए इन्होंने तीन तरह के बड़े पेड़ लिए हैं, उनकी बार्क ली है, उनकी छाल। पिचुमंद शमी वटक कल्कयुतम। पिचुमंद जो है वो नीम का दूसरा नाम है। क्या नाम है? पिचुमंद। और शमी, शमी वृक्ष आपने देखा होगा नवग्रहों में एक आता है, शनि के लिए इसको शमी कहा गया है। और वो रावण को मारते समय पर यह कहा जाता है कि शमी वृक्ष के कांटे को बाण में लगा करके रावण का वध किया था, इसलिए शमी वृक्ष की पूजा दशहरा के टाइम पर करी जाती है। तो शमी एक्चुअल में बहुत बढ़िया वात, इनडायरेक्टली देखा जाए तो मेडिसिनल प्लांट है, बहुत इसके अंदर थॉर्न्स होते हैं, कांटे होते हैं, और ये वायु के लिए बहुत अच्छा है। It's a very good for, for neurological problems in the body. और वट हम जानते हैं, वटोदुम्बर पंचवलकल में जो आते हैं, तो इन्होंने एक तो ले लिया है बार्क जिसमें कि दूध है, क्षीर वाली है, और शमी ली है और नीम ली है। देखिए नीम बहुत ज़्यादा कषाय रस है। देखिए नीम जो है वो बहुत ज़्यादा कड़वी है, तिक्त है, शमी कषाय है, और वट जो है वो बरगद की जो छाल है उसके अंदर क्षीर तत्व है, वो क्षीर कैटेगरी वाली है, पंचवलकल वाली है, वो कषाय भी है और कटु भी है और तिक्त भी, तीनों है। ये तीनों का को ला करके इनको मिक्सी में पाउडर बना करके आप लोग अपने क्लिनिक पर रखें।
ये हर तरह के जहाँ पर भी स्किन में इन्फेक्शंस होते हैं, खाली नेल बाइट या TEETH BITE में ही नहीं, मैं NAIL SCRATCH और TEETH BITE में ही नहीं, बल्कि कोई भी यदि स्किन में इन्फेक्शन हो बैक्टीरियल और वायरल, वहाँ पर आप इनका प्रयोग अवश्य करें। क्या करें कि इसका 100 करीब इन तीनों का मिला करके आप 1 किलो तो अपने पास में रखें पाउडर, सम प्रमाण में, इक्वल अमाउंट में, और इनका क-, इनका कल्क बना लें, पानी में डाल के इसको घिस करके। वैसे तो कल्क बनाने का तरीका तो वही होता है, पुराने ज़माने में ना सिल पर घिसा जाता था, वो पेस्ट बनाते हैं उसका, जिससे कि उसका मेडिसिनल वैल्यू निकल आए। But you can do it in the mixie also. बना करके उसको फिर 1 लीटर पानी में करीब करीब 100 ग्राम कल्क डाल दें और उबालें, और जब वो आधा लीटर बच जाए तब उसको ठंडा कर लें और उसको उससे ही वॉश के लिए यूज़ करें। आप आयोडीन टिंचर या वो सब यूज़ करने की बजाय यदि आप इससे वॉश करें तो नॉन हीलिंग अल्सर्स जो हैं वो बिल्कुल हील हो जाते हैं। यहाँ तक कि जो डायबिटिक अल्सर्स हैं उनमें भी इससे लाभ होता है। और जो कीमोथेरेपी यदि में यदि कीमो का जो मटेरियल है यदि वो रिस जाए, बाहर लीक हो जाए, तो जो अल्सर फॉर्म होता है वो भी इससे ठीक होता है। और ये क्या कह रहे हैं, नखदंत विषाणी निहंती नृणाम, इतना ही नहीं, मतलब नाखून और दांत से होने वाले जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उस जगह पर वो तो ठीक होता ही है। विषम विषमाणि अखिलान्यपि, मतलब जितने भी विष हैं या जितना भी इन्फेक्शन है, लेकिन ये एक्सटर्नल यूज है, वो सब ठीक हो जाता है। सत्यमिदम, ये बिल्कुल सत्य है। तो ये नॉन हीलिंग अल्सर्स के लिए जो स्किन में जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस हुए हैं, चाहे वो नाखून के स्क्रैच के कारण हो या TEETH BITE के कारण हो या वो किसी और कारण वजह से भी हो, चोट लग जाने की वजह से हो, स्पेशली उनको जिनको डायबिटीज़ होती है या स्ट्रेस बहुत लेते हैं तो हीलिंग नहीं हो पाती है या इम्यून रिएक्शन होता है, वहाँ पर ये कॉम्बिनेशन वॉश के लिए बहुत अच्छा काम करता है। और इससे वॉश करें, देखिए इसमें छेद है ना, तो इसके अंदर वो भर करके आप उससे उसको धारा दें आधे घंटे तक, नीचे प्लेट लगा सकते हैं और बाद में उसको रीयूज़ करते रहे, and then you can dispose it off. Every day make fresh. और फिर उसके बाद में जात्यादि ऑयल लगा करके आप उसकी पैकिंग करें। I think in 7 days such a non healing ulcer will get healed up. Thank you.